हम सब बच्चपन से सुनते आ रहे हैं Water is life, पानी ही जीवन है पर क्या आपको पता है कि पानी हमारे लाइफ में कितना important role प्रे करता है और इसके ना होने से हमारे लाइफ पे कितने बुरे impacts हो सकते है आज का यी वीडियो आप सब के लिए उतना ही important है जितना आपको जीने के लिए पानी important है इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पानी की importance उसके pros and cons और भी कई सारे चीज़े शेयर करने जा रही हूँ So let's get started हम सब को ये पता है कि human body 75% water से बनी है पर क्या आपको पता है कि जैसे जैसे हमारी age बढ़ने लगती है हमारी body में पानी का level घटकर 60% हो जाता है किसी भी इंसान या जानवर के लिए इस दुनिया में सबसे प्यारे चीज़ उसकी body होती है और body के proper functioning के लिए उसे पानी किसी अम्रिज से कम नहीं लगता जादा पानी पीने के तो कई फायदे सुने होगे आप सबने जैसे proper digestion, skin पर glow आना, toxins release होना, body hydrated रहना, weight loss होना और भी कई सारे पर क्या आप सबको पता है कि पानी कम पीने से कितने सारे problems हो सकते है health problems जिसे skin problem, digestion problem, acidity, muscle pain, fatigue याने दिन भर थकान होना और migraine जैसे problems तो आजकल हर जगह देखने को मिलते है पर क्या आपको पता है, इन सबी problems के पीछे का एक बड़ा reason पानी को गलत तरीके से पीना भी हो सकता है research से एक fact सामने आया है कि 90% लोग पानी को गलत तरीके से पीते है और यही reason है कि वो सारी problems जब मैंने अभी आपको बताई, वो आज हम सब में इतनी common हो गई है जिस तरह कम पानी पीने से हमें कई problems face करने पड़ सकते हैं, उसी तरह जादा पानी पीने के चकर में पानी को गलत तरह से पीना जानलेवा साबित हो सकता है हमारे body में पानी को खोल करने की एक limited capacity होती है हच से जादा पानी पीने से हमारे blood में electrolytes dilute हो सकते हैं, जिस वज़ा से blood में पानी का level बढ़ कर sodium level बहुत जादा मातरा में घट सकता है और brain पर pressure आ जाने की वज़ा से हमारे जान भी जा सकती है इस condition को medical term में hyponatremia कहते है तो अब सवाल ये आता है कि हमें पता कैसे चलेगा कि हमारे body को कितने पानी की जरूरत है कैसे पता लगाए कि हमारे body में पानी जादा है या कम तो इसके लिए आप urine analysis कर सकते है अगर आपके urine का color dark yellow है तो इसका मतलब आपके body में पानी का level बहुत कम है अगर colorless है तो पानी का level बहुत जादा है पर अगर light yellow color है तो body में water level सही है इसी तरह urine जो एक universal indicator है उसे आप अपने body में water level चेक करने के रिए use कर सकते है अब analysis होने के बाद भी कई सारे सवाल मन में आते हैं जैसे हमें पानी कब और कितना पीना चाहिए पानी पीने के proper timings क्या होने चाहिए और भी कई सारे तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो के part 2 में मिलेंगी हमारा नेक्स्ट वीडियो बहुत ही informative होने वाला है प्लस उस वीडियो में आपके लिए एक bonus भी रहेगा सो stay tuned और तब तक के लिए breathe well, eat well and stay healthy